स्वागत है आप सभी का DUBEY SIR के इस class में। प्यारे बच्चों, आज हम सब कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी भाग एक पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तरों को करेंगे और इस पाठ से जितनी भी बातें आपको जाननी चाहिए उसको हम सब जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। हाँ, एक बात कहना चाहूँगा कि जो लोग अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनको ज़रूर मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हमेशा तुरंत तुरंत नोटिफिकेशन मिलता रहे। आप कमेंट करते रहें, कमेंट में जो कुछ भी आपको महसूस हो उसको अवश्य बताएं, यही मैं आपसे कहना चाहूँगा। और शुरू करते हैं। कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी एक का सारांश अपने शब्दों में। कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी एक गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा लिखित एक साहित्यिक की डायरी का अंश है, जिसे लेखक हरिशंकर परसाई के पत्रों के जवाब में वसुधा पत्रिका के लिए लिखा था। लेखक इस निबंध को अपने बेरोजगार पड़ोसी Shri Yashraj BSc B LLB BTech को सुनाता है और यशराज लेखक की डायरी को फ्रॉड घोषित कर देते हैं। यशराज के कथन से स्तब्ध होकर मुक्तिबोध कहते हैं कि यशराज चाहे जो कहना चाहे कहे, किंतु इसमें व्यक्तिगत ईमानदारी है, यानी जो डायरी उसने लिखी है उसमें व्यक्तिगत ईमानदारी है। लेखक को अपनी डायरी के सिलसिले में यशराज द्वारा व्यक्त विचारों पर क्रोध नहीं आया और बड़े धैर्य से यशराज के विचारों को सुनता रहा। प्रसंगवश यशराज ने यह भी कहा कि इस डायरी में अभिव्यक्ति की ईमानदारी भी नहीं थी। लेखक ने यशराज को बताया कि साहित्यकार के लिए व्यक्तिगत ईमानदारी का अर्थ तो यही है कि जो भी भाव या विचार उसके मन में उठे वह उसी रूप में प्रस्तुत करना ही लेखक का धर्म है। यशराज का मानना है कि कोई भी भाव, विचार, वस्तु, तथ्य से जब तक सुसंगत नहीं होता तब तक वह महत्वपूर्ण नहीं होता। केवल अपने नज़रिए से आत्मसत्य कहना ठीक नहीं है। लेखन में आत्मचिंतन के साथ साथ वस्तुपरक पक्ष को भी महत्व देना चाहिए। लेखक यशराज की आलोचना पर नाराजगी भी नहीं प्रकट करता, क्योंकि उसे अपने पिता से यही शिक्षा मिली थी कि अभिव्यक्ति या चिंतन का कोई अंत नहीं है और व्यक्ति को अपनी आलोचना पर क्रोध नहीं करना चाहिए। लेखक के अनुसार छायावादी कवियों ने अपनी रचनाओं में निजी अनुभूति को ही अभिव्यक्त अभिव्यक्ति प्रदान की है।
जिससे संपूर्ण छायावादी काव्य आत्मनिष्ठ हो गया है। लेखक का मंतव्य है, यानी उसकी मन, उनकी इच्छा है कि आज नई कविता के कवियों को आत्मपक्ष एवं वस्तु पक्ष से मिलाकर समन्वय स्थापित करके रचनाओं को रचना चाहिए। यशराज का आरोप है कि नई कविता के कवि केवल शिल्प पर अधिक ध्यान देते हैं, जिससे उनकी रचना में वस्तुपरक भाव की कमी होती है। इस प्रकार उनकी कविता व्यक्तिगत ईमानदारी की कसौटी पर खरी नहीं उतरती। यशराज मुक्तिबोध के इस विचार का विरोधी है कि काव्य की प्रतिक्रिया ज्ञानात्मक न होकर संवेदनात्मक है। यशराज के अनुसार ज्ञान के अभाव में हम काव्य की अधूरी संवेदना की ही अनुभूति कर सकते हैं। ज्ञान के अभाव में रचना का शिल्प भी बेकार हो जाता है। और अतएव यशराज के अनुसार कवि के वस्तु जगत के प्रति सही मानसिक प्रतिक्रिया से ही ईमानदारीपूर्ण अभिव्यक्ति संभव है। लेखक के अनुसार किसी भी रचना के मानसिक प्रतिक्रिया के दौरान कविता में कहीं न कहीं कवि की निजी विचारधारा का प्रभाव अवश्य रहता है। यदि कवि अपनी रचना में अभिव्यक्ति निजी मानसिक प्रतिक्रिया का सुधार करता है तो वह बेईमानी होगी और व्यक्तिगत मानसिक प्रतिक्रिया को ज्यों का त्यों प्रस्तुत किया जाना चाहिए, ऐसा कहते हैं। ऐसे रचनाकार जो अपनी मानसिक प्रतिक्रिया को बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत करते हैं, उनके यथार्थ और साहित्यिक व्यक्तित्व में फर्क पड़ जाता है। कुछ रचनाकार काव्य को सांस्कृतिक प्रतिक्रिया के रूप में स्वीकार करके अपनी मानसिक प्रतिक्रिया का समय समय पर संशोधन भी किया करते हैं। इस प्रकार मुक्तिबोध इस निबंध में नई कविता के प्रवृत्तियों का पर्दाफाश करते हैं और संपूर्ण निबंध का प्रस्तुतिकरण संवाद शैली में हुआ है। तो सुनते रहिए आप, उसके बाद और भी बहुत सारे प्रश्न आपको मिलेंगे। अब हम सब कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी एक निबंध का उद्देश्य की चर्चा करेंगे। कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी एक नामक निबंध गजानन माधव मुक्तिबोध जी द्वारा लिखित एक साहित्यिक निबंध है, जिसमें लेखक ने बड़ी ही गंभीरता एवं बौद्धिकता से लेखक की ईमानदारी, लेखन की प्रक्रिया और उसकी सीमा, भारतीय संस्कृति की विशिष्टता, नई कविता की त्रुटियाँ, रचनाकार की आत्मनिष्ठता तथा वर्तमान समय के आलोचकों के व्यक्तित्व को उजागर किया है। यह निबंध उनकी प्रसिद्ध रचना है, एक साहित्यिक की डायरी का एक अंश है, जिसका प्रकाशन वसुधा नामक पत्रिका में मार्च 1960 में हुआ था।
लेखक के अनुसार प्राय ऐसा देखा जाता है कि कोई भी रचनाकार अपनी रचनाओं में सतर्कता के साथ जब समाज की अच्छाइयों एवं बुराइयों का प्रस्तुतिकरण करता है या युग सत्य का निरूपण करता है तो उसे कलाकार की ईमानदारी कही जाती है। किंतु लेखक का पड़ोसी मित्र यशराज, जो विज्ञान के सिद्धांतों का पोषक है, उसे खारिज कर देता है, उसकी डायरी को फ्रॉड कह देता है। यशराज के अनुसार रचना के लिए व्यक्ति के अनुभव सत्य के साथ साथ वस्तु सत्य का भी सम्मिश्रण होना चाहिए। यदि ऐसा नहीं होता है तो रचना का उद्देश्य अधूरा रह जाता है और कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी प्रश्न में आकर खड़ी हो जाती है। लेखक के अनुसार रचना या सृजन एक सतत प्रक्रिया है। यह प्रक्रिया जीवन भर क्रमशः चलती रहती है। रचनाकार को हमेशा संतुलित रहना चाहिए, उसे कभी भी अहंकार नहीं करना चाहिए। वह जो कुछ कहता है वही सत्य है। रचनाकार की रचना में मैं और तुम का भेदभाव नहीं रहना चाहिए। भारतीय संस्कृति की यही महानतम उपलब्धि है। लेखक के अनुसार विज्ञान भारतीय संस्कृति की इस भावना के प्रति संवेदनहीन है। लेखक के अनुसार किसी भी रचनाकार को कभी भी यह नहीं सोचना चाहिए कि उसका कथ्य ही सर्वोत्कृष्ट और अंतिम है, इससे अच्छा और कोई लिख नहीं सकता, ये बात उसके दिमाग में नहीं आनी चाहिए और उसके आगे कुछ नहीं लिखा जाएगा यह भी नहीं आना चाहिए। तब उसे अपने बूढ़े पिता की याद आती है कि उन्होंने कहा था कि आखिरी सांस छूटने तक नया सीखना पड़ता है। मुक्तिबोध के अनुसार कविता में आत्मपरक पक्ष और वस्तुपरक पक्ष दोनों का सम्मिश्रण होना चाहिए। उनके अनुसार छायावादी काव्य आत्मपरक पक्ष की प्रधानता के कारण एक सीमित वाद के रूप में ही रह गया। इसलिए लेखक यशराज के माध्यम से यह कहना चाहते हैं कि नई कविता में शिल्प पक्ष पर ही अधिक दबाव देना तथा वस्तु पक्ष से दूर रहना एक खतरनाक स्थिति पैदा करती है। यथा नई कविता की एक लीक पड़ गई है, वह भी एक ढर्रा है। लेखक के अनुसार काव्य एक सांस्कृतिक प्रक्रिया है, वह काल और समय के अनुसार परिवर्तित होती रहती होता रहता है, परंतु कुछ आलोचक अपनी मानसिक प्रतिक्रिया को कभी-कभी इतना चढ़ा बढ़ा चढ़ा कर प्रस्तुत करते हैं कि वह यथार्थ से अधिक बनावटीपन जैसा प्रतीत होता है। इस प्रकार मुक्तिबोध के अनुसार रचनाकार को विचारशील, ज्ञानी, सहनशील, गंभीर, जिज्ञासु तथा तार्किक बुद्धि वाला होना चाहिए। तो इस प्रश्न का उत्तर आप इस तरह से दे सकते हैं। अब मैं आपसे चर्चा करूंगा कि गजानन माधव मुक्तिबोध मानव मन के अंतर मन के कथाकार हैं।
पाठ के आधार पर मुक्तिबोध के व्यक्तित्व पर बताइए, चर्चा कीजिए। तो गजानन माधव मुक्तिबोध मूल रूप से कवि हैं, किंतु वे एक बुद्धिवादी कलाकार भी हैं। उनकी आलोचना दृष्टि में मौलिकता एवं पैनापन जरूर दिखाई पड़ता है। वे एक समाजशास्त्रीय चिंतक हैं। उनके चिंतन में मनुष्य का केवल बाह्य ही नहीं बल्कि अंतर्मन भी झांकता हुआ दिखाई पड़ता है। सातवें दशक में यांत्रिकता एवं मनुष्यता को लेकर Hindi रचनाकार में जो महाभारत छिड़ा, उसके समाधान के लिए मुक्तिबोध की अपनी आ, अपना नया दृष्टिकोण है। काव्य के सृजन की प्रक्रिया पर उनमें प्रबल विचारों ते, तेजकता है और जिनसे उनसे असहमत होने वाले भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। उनका कहना है कि जिस कवि में आत्मनिरीक्षण की शक्ति जितनी तीव्र होगी, उसकी कविता में वैसा ही जुझारूपण होगा। इसी भावना से उद्वेलित होकर उन्होंने कवि के लिए कवि की व्यक्तिगत ईमानदारी की सराहना की है। कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी एक में वे लिखते हैं, जो भाव या विचार जिस स्वरूप को लेकर प्रस्तुत हुआ है उससे उसी रूप में प्रस्तुत करना ही लेखक का धर्म है। मुक्तिबोध की कविता तथा कृति में एक चीख है। उनकी इस उनकी इस बौद्धिकता और अयथार्थ कलात्मकता के विरुद्ध बहुत से लोग नाक भौं सिकोड़ते हैं, किंतु यह आलोचकों की भूल है। अकेले मुक्तिबोध ऐसे कवि हैं जिन्होंने कविता को तोड़ फोड़ कर उसे गद्य के समीप ला दिए देते हैं। इस तरह का प्रयास आज तक किसी कवि के द्वारा नहीं किया गया। वे कविता को परम स्वाधीन और कभी न खत्म होने वाली एक धारा मानते हैं। वे कविता को विश्व यात्री मानते थे। वे मानते थे कि कवि या कलाकार में एक रोमांटिकता होती है जो उसकी रचना को सार्थक बना देती है। कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी एक में वे लिखते हैं, काव्य एक सांस्कृतिक प्रक्रिया है, मात्र व्यक्तिगत कमरा नहीं। इसलिए उन्हें काव्य सृजन के दौरान मन के भीतर अभिनेतृत्व करने, स्वांग रचने, लंबा चौड़ा हाँकने आदि आदि की पूरी छूट है। वे कहते हैं कि काव्य एक सांस्कृतिक संस्था है, वह मात्र व्यक्तिगत कमरा नहीं। मुक्तिबोध जी की एकमात्र इच्छा यही थी कि कविता में आत्मविश्लेषण की क्षमता के साथ साथ छायावादी भाव संकुलता भी होनी चाहिए। समाज के प्रति जिम्मेदारी का एक अटल बोझ की तरह उन पर हमेशा हावी रहता है। इसलिए प्रसाद की भांति एक रास्ता की भावना उसमें दृष्टिगोचर होती है। और इसीलिए उनकी कविता की सीधी आ, सीधी मार हमारे मन पर पड़ती है। मुक्तिबोध की भावुकता भारतीय मन की भावुकता है जो अटपटी होते हुए भी हमें प्रभावित करती है। छायावादी कविता से प्रभावित होकर भारतीय सामूहिक मन ने जो कुछ कमाया था उस पर खड़े होकर मुक्तिबोध ने नई कविता की ओर छलांग लगाई। इसलिए उनकी कला से सभी प्रभावित हुए। वे अपनी रचनाओं के माध्यम से हरदम दुनिया को बदलने के लिए बेचैन और छटपटाते रहे। कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी एक में वे लिखते हैं, कभी जीव जगत के प्रति वास्तविक विश्व दृष्टि, वर्ल्ड व्यू का विकास करे और यह विश्व दृष्टि उसकी मानसिक प्रक्रिया की प्रेरक हो। यदि सचमुच उसका यही मत है तो मेरी और उसकी पोजीशंस में विशेष भेद नहीं, यानी असराज के पोजीशन में। मुक्तिबोध की कथा का संसार उनकी कविताओं के संस्कार के एक अंग है। उनके गद्य साहित्य में उनके कविताओं की विचारधारा का ड्रामा प्रस्तुत किया गया है। उनके संपूर्ण कथा साहित्य में उनके वैचारिक संघर्ष का चित्रण हुआ है। इस प्रकार मुक्तिबोध का समूचा कृतित्व किसी भी तरह की आत्मतुष्टि के खिलाफ सबसे बड़ा तर्क और सबसे बड़ी कार्रवाई है। तो इस प्रकार आप इन प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। वीडियो लंबा हो, ना हो जाए इसलिए यहीं पर मुझे विराम देना होगा। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। बार बार कहना उचित नहीं लगता मुझे, फिर भी आप कर दें ताकि आपको हमेशा उपयोगी कंटेंट मिलता रहे। धन्यवाद।